Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो देखिए दोस्तों, Uttarakhand GK one liner part 127 है और काफ़ी महत्वपूर्ण Uttarakhand Gk वन लाइनर्स आपको देखने को मिलेंगे आज के इस सेशन में। देखिए दोस्तों, मैं हमेशा बोलता हूँ ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे UttarakhandGk की सीरीज है, जिसमें उत्तराखंड के वेरियस जितने भी चैप्टर हैं वहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। उत्तराखंड हिस्ट्री हो, उत्तराखंड की ज्योग्राफी हो, साथ ही उत्तराखंड स्टैटिक जीके है, इकोनॉमिक्स है, सभी जगह से मिक्स क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसलिए खास हो जाती है, महत्वपूर्ण हो जाती है और आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल ये वाला टॉपिक रहता है सभी एग्जाम के लिए, लाइक यूके पीएससी प्रारंभिक हो या UK triple S C group C exam हो। तो चलिए देखेंगे, आज भी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है आपके इस वाले हाँ, भाग 127 में। पहला क्वेश्चन आपके सामने देखिए, अनंतपाल का कालिका मूर्ति लेख कहाँ से प्राप्त होता है? तो अनंतपाल देखिए, परमार शासक अनंतपाल, इसका कालिका मूर्ति लेख हमें प्राप्त होता है दोस्तों द्वाराहाट से। ठीक है, महत्वपूर्ण है, द्वाराहाट से मिलता है। ऐसे क्वेश्चन डायरेक्टली बनते हैं दोस्तों, जैसे छांगलेस की प्रशस्ति कहाँ से मिलती है, ठीक है, लाखा मंडल से कौन कौन से लेख मिले हैं, त्रिशूल लेख किस किस के कहाँ से मिले हैं, क्वेश्चन हमेशा बनते हैं, तो इनको आप हमेशा याद रखिएगा। इन इनमें बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलता है। मैं ग्रुप सी के एग्जाम में आप उठा कर दीजिए, देख लीजिए लास्ट एक दो साल के पेपर, वहाँ पे हमेशा एक ना एक क्वेश्चन हमारा शिलालेख, त्रिशूल लेख, ताम्रलेख वगैरह वगैरह से बनते रहता है। तो अनंतपाल का जो कालिका मूर्ति लेख है वो द्वाराहाट अल्मोड़ा से प्राप्त होता है। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। श्रीनगर पहुंचने वाला पहला पादरी कौन था? पादरी दोस्तों क्या होता है, क्रिश्चियनों का धर्मगुरु होता है। ठीक है, पादरी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है उसका धर्मगुरु कहलाता है पादरी, या फादर बोलते हैं इसको इंग्लिश में, फादर बोलते हैं। ओके, आपने चर्च कभी मूवी में देखा होगा तो वहाँ पे फादर वगैरह बोला जाता है। तो एंटोनियो डी एंड्रीडो, ठीक है, अगर मैं इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन की बात करूँ तो ये हो जाएगा एंटोनियो डी एंड्रीडो, ठीक है, और हिंदी में एंटोनियो डी आंद्रेदो पहला पादरी था दोस्तों जो उत्तराखंड की धरती में पहुंचा, गढ़वाल पहुंचा है श्रीनगर में। और उस समय शासन किसका चल रहा था भैया? तो श्रीनगर की गद्दी पर बैठा हुआ था हमारा श्याम शाह। ठीक है, कौन बैठा हुआ था? श्याम शाह के टाइम पे आया था। ओके, और श्याम शाह के टाइम पे आया था 1624 के आसपास। महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला पादरी कौन था जो गढ़वाल यात्रा पे आया था? इसके बाद अजेवेडो भी आते हैं दोस्तों छः साल बाद। 1630 में अजेवेडो क्या देखता है यहाँ पे कि गढ़वाल क्षेत्र में जो सती प्रथा थी वो आज भी चली जा रही है, यानी कि सती हो रही थी गढ़वाल में लोग। पहले क्या होता था, जैसे किसी का पति मर जाता था ना, तो जो चिता जली होती थी उसी चिता में महिला को भी जिंदा बैठ जाना पड़ता था। बहुत ही देखा जाए तो डरावनी एक प्रथा थी सती प्रथा। तो अजेवेडो ने जब ये देखा 1630 में, तो वो देखा रहेगा, बहुत चक्का रह गया इतनी कठोर प्रथा को देखकर। ठीक है, तो आपको याद रखना दूसरा पादरी था, ठीक है, अजोवेडो जो आया था गढ़वाल में। अगला देखिए, कीचड़ युक्त भूमि को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो उत्तराखंड के पर्वतीय अंचलों में जो कीचड़ युक्त भूमि होती है दोस्तों, इसको सिमार या गजार कहा जाता है। ठीक है, अगर वहीं मैं बात करूँ तराई क्षेत्रों में तो कीचड़ युक्त भूमि दलदल भूमि कहलाती है ना, दलदल भूमि, दलदली भूमि। ठीक है, जैसे वेटलैंड होते हैं हमारे, दलदली भूमि, रामसर वेटलैंड हो गया जैसे हमारा। ठीक है, तो दलदली भूमि तो हम तराई क्षेत्र में या हमारा प्लेन एरिया में बोलते हैं, वहीं पहाड़ी क्षेत्र में अगर हम जाएंगे इसी दलदली या कीचड़ युक्त भूमि को हम सिमार या गजार बोलते हैं, ठीक है। और सिमार या गजार वाली जो भूमि होती है दोस्तों कृषि के लिए उतनी खास तो नहीं होती, लेकिन कहीं कहीं पर हम देखते हैं इसमें धान की खेती बहुत अच्छी होती है, ठीक है, धान की खेती के लिए उपयुक्त होती है। उत्तराखंड की धरती को देखिए अलग अलग भाटों भागों में बांटा गया दोस्तों कृषि या खेती के हिसाब से, जिसमें सबसे अच्छी तालाब भूमि मानी जाती है। उपराव भूमि दो दर्जे की होती है, ठीक है, दोयम। और इसके बाद हमारा जो अगली भूमि है दोस्तों वो हमारी आ जाती है इजरान भूमि, कंटीली पथरीली भूमि। इसके बाद हमारी लास्ट एक भूमि और आती है खील भूमि भी होती है, ठीक है। तो भूमि का वर्गीकरण भूगोल में पढ़ते हैं, मैंने दिया हुआ है उस पर टॉपिक, आप देख लीजिएगा। उत्तराखंड की जो मिट्टियाँ हैं उस पर एक टॉपिक है, आप प्लेलिस्ट में जाके जरूर देखिएगा उसको, ठीक है। चलिए, सिमार या गजार कैसे, कीचड़ युक्त या दलदली भूमि, ठीक है, पर्वतीय क्षेत्रों में सिमार या गजार कहा जाता है। नैनीताल में पहला मेथोडिस्ट चर्च कहाँ पर स्थापित हुआ? माफ कीजिएगा, नैनीताल में पहला मेथोडिस्ट चर्च कब स्थापित हुआ, ठीक है, तो नैनीताल में ही हुआ है। तो मेथोडिस्ट चर्च देखिए यहाँ पे जैसे हमारे हिंदू धर्म में भी आप देखते हैं ना दोस्तों, हिंदू धर्म में अलग अलग जाति वर्ग है, मुस्लिम में भी आप देखते हैं सिया सुन्नी, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों हमारे क्रिश्चियन धर्म में भी आपको दो धर्म, एक हिसाब से क्रिश्चियन एक धर्म है लेकिन उसकी दो शाखाएं देखने को मिल सकती है, एक है मेथोडिस्ट शाखा, दूसरी है कैथोलिक, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा चर्च बना नैनीताल में पहला, वो मेथोडिस्ट का था। मेथोडिस्ट चर्च स्थापित हुआ अठारह सौ अट्ठावन में, और उस समय जो जिसने इसको स्थापित किया उसका नाम था पादरी विलियम बटलर, ठीक है, पादरी विलियम बटलर महत्वपूर्ण नाम है। और जब नैनीताल में पहला मेथोडिस्ट चर्च बना दोस्तों, उस समय तत्कालीन कुमाऊं कमिश्नर कौन था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो हेनरी रैमजे था, किंग ऑफ कुमाऊं, ठीक है, हेनरी रैमजे के टाइम पे। देखिए हेनरी रैमजे को जब हम पढ़ते हैं दोस्तों तो हम ये जानते हैं ये ईसाई मत का प्रबल प्रचारक था। अगर क्वेश्चन अगर एग्जाम में आपका निकल के आता है उत्तराखंड का कौन सा कमिश्नर या कुमाऊं कमिश्नरी का कौन सा कमिश्नर ईसाई मत का प्रबल प्रचारक था, यानी कि ईसाई धर्म का बहुत ज़्यादा उसने क्या किया, प्रचार प्रसार किया, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा हेनरी रैमजे, ठीक है, महत्वपूर्ण है। नैनीताल में पहली बार भूस्खलन कब हुआ था? तो पहली बार देखिए दोस्तों नैनीताल में लैंडस्लाइड कब हुआ, तो ये ईयर था दोस्तों 1867, अठारह सौ सड़सठ में पहली बार नैनीताल में भूस्खलन हुआ। और इस भूस्खलन की जांच के लिए तत्कालीन कुमाऊं कमिश्नर हेनरी रैमजे ने एक कमेटी बनाई जिसको बोला गया हिल साइड सेफ्टी कमेटी, जांच करने के लिए आखिर ये भूस्खलन कैसे हुआ और कैसे इस पर रोक लगा सकते हैं हम, ठीक है। लेकिन ये नेचुरल डिजास्टर है दोस्तों, हमारे भूस्खलन हो गया, लैंडस्लाइड हो गया या अर्थक्वेक हो गया, इसको कोई रोक थोड़ी सकता है, ठीक है, इससे बचाव हो सकता है केवल। और उत्तराखंड में ये बचाव सिर्फ एक मेथड से हो सकता है जिसको हम जानते हैं Doppler radar system. Doppler radar system से हम पूर्वानुमान लगा सकते हैं कि कहाँ पे भारी बारिश होगी या बादल फटने की संभावना है, ऐसी वैसी बात है, ठीक है। इसके बाद 1880 का टाइम आता है दोस्तों। 1880 में और भयंकर भूस्खलन हो जाता है नैनीताल में। दो वर्ष याद रखें आप, पहला भूस्खलन कब होता है 1867 में, हिल साइड सेफ्टी कमेटी बनती है। इसके तेरह साल बाद दोस्तों 1880 में नैनीताल में फिर और एक भयंकर भूस्खलन होता है, बहुत लोगों की जान जाती है इसमें, ठीक है।
इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए कुमाऊं गढ़वाल व टिहरी में वन विभाग कब स्थापित हुए? तो कुमाऊं में, गढ़वाल में और टिहरी में अलग अलग यहाँ पे ईयर में वन विभाग स्थापित होते हैं। कुमाऊं क्षेत्र की बात करें तो कुमाऊं में वन विभाग की स्थापना हुई अठारह सौ अड़सठ में, 1868। गढ़वाल क्षेत्र की बात करें तो गढ़वाल में वन विभाग बना दोस्तों अठारह सौ उनहत्तर में और टिहरी रियासत में वन विभाग की स्थापना हुई अठारह सौ पिचासी में, ठीक है। अलग अलग यहाँ पे वर्ष हैं, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला है देखिए, उत्तराखंड में वन पंचायतों का गठन किस वर्ष हुआ था? तो उत्तराखंड में देखिए वन पंचायतें जो नियमावली थी वो तो 1930 में आ गई थी, लेकिन इसको कानूनी मान्यता या वन पंचायतों का जो गठन हुआ दोस्तों वो 1931 में हुआ। और ध्यान रखेंगे ये क्वेश्चन आयोग द्वारा पूछा जा चुका है, तो 1930 और 31 में बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, लेकिन यहाँ पे आंसर जो है आयोग ने भी 1931 ही माना है कि उत्तराखंड में वन पंचायतों का गठन हुआ था 1931 में, ठीक है। तो याद रखना है 1931 सही आंसर है। चौबटिया उद्यान की स्थापना कब हुई थी? अच्छा क्वेश्चन है। देखिए चौबटिया उद्यान देखो ब्रिटिश कालीन बहुत एक सबसे इंपॉर्टेंट उद्यान था दोस्तों। आज भी हम जाते हैं चौबटिया क्षेत्र में तो हमको एक से एक यहाँ पे एप्पल की प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं, बहुत से मतलब फलों के वृक्ष देखने को मिलते हैं। तो एक हिसाब से फल उद्यान है ये चौबटिया वाला उद्यान। कैसा है? फलों का उद्यान है, ठीक है। लोकेशन कहाँ पे? रानीखेत से थोड़ा आगे पे है दोस्तों, अल्मोड़ा जनपद में है। और चौबटिया उद्यान की स्थापना हुई थी 1869 में, अठारह सौ उनहत्तर में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। और चौबटिया उद्यान की जब बात होती है तो एक व्यक्ति का नाम बहुत ज़्यादा लिया जाता है जिसका नाम है नॉर्मन गिल, ठीक है। तो नॉर्मन गिल ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे सहयोग दिया इस उद्यान को और बहुत ज़्यादा काम किए इसने, ठीक है, नॉर्मन गिल। तो ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल एक पूरी प्लेलिस्ट है दोस्तों यूट्यूब चैनल पे हमारी, उसमें देखिएगा जो उद्यान विकास है ब्रिटिश काल में कैसे हुआ था वो। आईने अकबरी में कुमाऊं में कितने परगनों का उल्लेख है? तो आईने अकबरी पुस्तक दोस्तों मध्यकालीन ये मुगल वंश की संबंधित पुस्तक है और इस आईने अकबरी में बताया गया कि कुमाऊं में कितने या जनपद या परगने हैं, 21 परगने, ठीक है, महत्वपूर्ण है, 21 परगनों का उल्लेख हुआ है। चलिए आईने अकबरी का लेखक कौन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे आप लोग। कई बार पूछा जाता है जीके सेक्शन में भी क्वेश्चन कि आईने अकबरी किसके द्वारा लिखी गई है। देहरादून में होम रूल लीग की शाखा किसने स्थापित की थी? तो देहरादून में होम रूल लीग की शाखा यानी कि ब्रांच जी की बात हो रही है, तो फिर उत्तराखंड की धरती में होम रूल लीग किसने बनाई थी? तो उत्तराखंड की धरती में होम रूल लीग बनी थी 1914 में, 1914 में। किसने बनाई थी? गरम दल के नेताओं ने। गरम दल के नेता कौन कौन? बद्रीदत्त पांडे जी, चिरंजी लाल शाह जी, विक्टर मोहन जोशी। इनके प्रयासों से अल्मोड़ा में क्या हुआ दोस्तों, होम रूल लीग की स्थापना होती है। जबकि भारत में होम रूल लीग की स्थापना 1916 में होती है, ठीक है। लेकिन हमारे वहाँ जल्दी कैसे होती है, अब थोड़ा ये लॉजिक वाला पॉइंट है, कई लोगों के दिमाग में हमेशा घूमता होगा क्वेश्चन, मैं गारंटी दे सकता हूँ इसका कि 1914 में उत्तराखंड में तो होम रूल लीग बना, लेकिन भारत में तो 1916 में बन रहा है, एनी बेसेंट बाल गंगाधर तिलक के प्रयासों से। ये क्या भला मतलब क्या है इसमें ऐसा, ठीक है। तो ध्यान से सोचिएगा दोस्तों, जब हमारा कुमाऊं कमिश्नरी बनी थी, कब बनी थी कुमाऊं कमिश्नरी, कब स्थापित हुई कुमाऊं कमिश्नरी, कुमाऊं जनपद कब बना था? 1815 में। जिला कुमाऊं कब बना था? 1815। तो हमको कैसा क्षेत्र घोषित किया गया था?
गैर आईनी क्षेत्र, ठीक है, कैसा क्षेत्र? गैर आईनी क्षेत्र। तो दोस्तों कुमाऊं के लोगों ने होम रूल लीग का मतलब क्या था? होम मतलब घर, रूल मतलब शासन, लीग मतलब एक संगठन, तो मतलब स्वशासन, स्वशासन से संबंधित एक लीग बनाया गया था, ठीक है। तो उत्तराखंड के जो लोग थे दोस्तों, उन्होंने पहले ही ये लीग बना ली थी 1914 में। भारत में 1916 तक का टाइम इसलिए लगा क्योंकि कांग्रेस के अधिवेशन भी होते रहे थे और कांग्रेस के सभी लीडर्स की आपसी सहमति के बाद ही भारत में राष्ट्रीय स्तर पर home rule, home rule league की स्थापना हुई थी 1916 में। यही रीजन था। उत्तराखंड वाले भैया किसी की नहीं सुनते थे, उत्तराखंड वालों का अपना ही चल रहा था नजरिया, क्योंकि हम लोग गैर आईनी क्षेत्र में थे, यानी कि नॉन रेगुलेटिंग एरिया हमको घोषित किया गया था ना। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट थे, इसी वजह से हमारे यहाँ पे पहले बन जाती है, ठीक है। और ऐसा भी था। और उत्तराखंड की धरती में देखिए दोस्तों, उत्तराखंड के लोग ज़्यादा प्रबुद्ध जीवी बोल सकता हूँ मैं, या ज़्यादा बुद्धिजीवी बोल सकता हूँ, यहाँ के लोग ज़्यादा थे, दूरदर्शिता ज़्यादा थी और लोगों की अपेक्षा। तो देहरादून में होम रूल लीग की शाखा कौन स्थापित करता है? स्वामी विचारानंद, ठीक है। स्वामी विचारानंद 1918 में कब करते हैं? 1918 में। अल्मोड़ा में कब हो रहा है होम रूल लीग स्थापित? 1914 में। स्वामी विचारानंद ने दोस्तों एक पत्र भी निकाला, बहुत महत्वपूर्ण है। इस पत्र का नाम था अभय, अभय नामक पत्रिका निकाली इन्होंने। कब निकाली? 1922 में, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट नेम है स्वामी विचारानंद हमारे स्वाधीनता आंदोलन का। 1919 के अमृतसर कांग्रेस अधिवेशन में भाग लेने वाले राज्य के व्यक्ति कौन-कौन थे? तो राज्य से कितने लोगों ने भाग लिया था, जो महत्वपूर्ण नाम है आपके सामने दोस्तों। गढ़वाल क्षेत्र से मुकुंदी लाल जी और अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा गए थे, जबकि कुमाऊं क्षेत्र से बद्रीदत्त पांडे और मोहन सिंह मेहता गए थे, ठीक है। और इसी अमृतसर कांग्रेस अधिवेशन में बद्रीदत्त पांडे जी की चौथी बार मुलाकात होती है बाल गंगाधर तिलक से, और तिलक से वो बोलते हैं भैया मेरे चार धाम की यात्रा पूरी हो गई। बाल गंगाधर तिलक जो थे वो बद्रीदत्त पांडे जी के राजनीतिक गुरु थे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये चार लोगों ने भाग लिया था 1919 के अमृतसर कांग्रेस अधिवेशन में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मोहन सिंह मेहता इंपॉर्टेंट नाम है दोस्तों, कुमाऊं से जेल जाने वाले पहले व्यक्ति मोहन सिंह मेहता या मनमोहन सिंह मेहता, ठीक है। कहाँ के थे? मूल रूप से बागेश्वर के थे। बागेश्वर में शुरू किया था इन्होंने जो आंदोलन, ठीक है, कुली बेगार आंदोलन के दौरान जेल गई है, तो पहली गिरफ्तारी होती है इनकी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रसिद्ध बैराटगढ़ कहाँ स्थित है? तो देखिए गढ़वाल के बावन गढ़, बावन गढ़ तो हम पढ़ते हैं दोस्तों, इसके अलावा एक दो गढ़ और हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है, जिनमें बैराटगढ़ प्रमुख है। बैराटगढ़ की लोकेशन है कालसी में, कालसी के निकट है देहरादून में, <clears throat> ठीक है। तो कालसी के निकट है देहरादून में बैराटगढ़। और बैराटगढ़ देखिए महाभारत के वन पर्व में ये बोला गया, महाभारत के वन पर्व में ये बोला गया दोस्तों, जो बैराटगढ़ था ना, ये हमारा पुलिंद राजा विराट की राजधानी भी रही थी, ठीक है, पुलिंद राजा विराट की राजधानी भी रही थी बैराटगढ़। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल राइफल्स की कितनी बटालियनें आज़ाद हिंद फौज में शामिल हुई थी? तो देखिए दोस्तों, जब आज़ाद हिंद फौज बनी थी तो गढ़वाल राइफल्स की दो बटालियनें उसमें शामिल हुई थी। एक थी दो बट्टा अठारह, जिसका संबंध वीर चंद्र सिंह गढ़वाली से भी था, और दूसरी थी पाँच बटा अठारह। तो ये दो रेजिमेंट थी, दो बटालियनें थी जिन्हें, जिनके सैनिक क्या हुए, मर्ज हो गए आज़ाद हिंद फौज में ज्वाइन कर लिया उन्होंने। और उत्तराखंड राज्य से मैं बोल सकता हूँ कि आज़ाद हिंद फौज में ज्वाइन होने वाले एक मुख्य नाम बताइए कौन था, तो ये थे पितृशरण रतूड़ी जी, ठीक है, पितृशरण रतूड़ी जी, इनका बहुत अहम योगदान रहता है, ठीक है।
इनको सरदार जंग की उपाधि भी दी गई थी। फिर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इनके बारे में, जल्दी हमारे उत्तराखंड की महान विभूतियों में कोशिश रहेगी कि इनकी वीडियो आपको दी जाए। उत्तराखंड में प्रकाशित प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? तो पहला हिंदी उर्दू का समाचार पत्र समय विनोद। इस वाले क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझिएगा, फिर नहीं तो आपका कमेंट बॉक्स में कमेंट आएगा। उत्तराखंड की धरती बात हो रही है देखिए दोस्तों उत्तराखंड की, ठीक है, उत्तराखंड की धरती ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल की बात चल रही है, क्योंकि जो ये पत्र निकला समय विनोद कब निकला? अट्ठारह सौ अड़सठ में, ठीक है, अट्ठारह सौ अड़सठ में निकला ना ये पत्र। और इस पत्र को निकालने वाला व्यक्ति कौन था? ये था जयदत्त जोशी। जयदत्त जोशी के द्वारा निकाला गया था ये पत्र। पब्लिश कहाँ से होता था? जसपुर से होता था। अब जसपुर आज की डेट में हम देखते हैं उत्तराखंड की धरती में ही है, तो जसपुर से प्रकाशित होने वाला समय विनोद हिंदी उर्दू में प्रकाशित होता था। किसमें? हिंदी और उर्दू में, ठीक है। तो उत्तराखंड की धरती से पहला हिंदी समाचार पत्र हमारा समय विनोद ही हो जाएगा। अठारह सौ अड़सठ में जयदत्त जोशी ने इसका संपादन किया, जसपुर से छपता था, हिंदी उर्दू का पत्र था, उत्तराखंड की धरती का पहला हिंदी का पत्र हो जाएगा ये। उत्तराखंड की धरती का पहला अंग्रेजी का पत्र हमारा द हिल्स अठारह सौ बयालीस मसूरी से निकलता था, जॉन मैकिनन संपादक था, ठीक है। अब यहाँ पर कंफ्यूजन बच्चों को ये होता है कि जो हमारा अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार निकला था वो क्या था फिर? तो अल्मोड़ा अखबार दोस्तों किस भाषा में था? हिंदी भाषा में। सबसे पहले तो ये गौर करिएगा आप, अल्मोड़ा अखबार जो था कुमाऊनी भाषा में नहीं था वो, लेकिन कुमाऊं क्षेत्र का पहला समाचार पत्र हो जाएगा। कुमाऊं से प्रकाशित होने वाला हिंदी का पहला पत्र। अगर क्वेश्चन ऐसे बनेगा एग्जाम में, ध्यान से समझिएगा इस पॉइंट को, नहीं तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा एग्जाम में। अगर आता है क्वेश्चन कि उत्तराखंड की धरती से छपने वाला पहला हिंदी पत्र, तो फिर समय विनोद आंसर हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन अगर आएगा सिर्फ कुमाऊं की धरती से छपने वाला पहला हिंदी भाषी पत्र कौन सा था, तो फिर आपका आंसर हो जाएगा अल्मोड़ा अखबार अठारह सौ इकहत्तर में, पहला संपादक बुद्धि बल्लभ पंत। ठीक है, समझ गए ना, दोनों में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कंडाली नामक उत्सव कहाँ आयोजित होता है? तो कंडाली उत्सव बहुत फेमस है दोस्तों, भोटिया जनजाति इसको सेलिब्रेट करती है और चौदास घाटी में बहुत ज़्यादा फेमस है, पिथौरागढ़ में स्थित है, ठीक है, चौदास घाटी। तो कंडाली एक घास होती है दोस्तों, इसके बारे में विभिन्न मान्यताएं हैं कि इसे क्यों मनाया जाता है इस कंडाली उत्सव को, ठीक है। तो भोटिया जनजाति में हम देखते हैं इसको विस्तारपूर्वक अगर पढ़ेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। सिंपली आपको याद रखना है कंडाली जो उत्सव है ये भोटिया जनजाति मनाती है और चौदास पिथौरागढ़ में बहुत भव्य आयोजन होता है इसका। एटकिंसन ने गोल्डन वैली नाम से किसको संबोधित किया? तो एटकिंसन जो है इतिहासकार हैं। एटकिंसन ने जो बागेश्वर क्षेत्र है इसको गोल्डन वैली बोला है, ठीक है, बागेश्वर को। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भी। राज्य में लंका नाम का स्थल कहाँ पे स्थित है? तो उत्तराखंड राज्य में लंका भी है भैया, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो लंका स्थल है उत्तरकाशी में, और रावण से संबंधित एक कुंड भी है उत्तराखंड राज्य में जिसको हम बैरास कुंड के नाम से जानते हैं। और ये क्वेश्चन बन चुका था फॉरेस्ट गार्ड में, ठीक है। बैरास कुंड कहाँ स्थित है? तो बैरास कुंड चमोली में है, रावण से संबंधित है। लंका नाम का स्थल उत्तरकाशी में है। भीमपुल कहाँ पे है? भीमपुल हमारा चमोली में है, ठीक है। भीमपुल सरस्वती नदी पर है। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं कभी कभी। पाषाण पुल भी भीमपुल को ही बोलते हैं, पत्थर का बना हुआ है ना वो नेचुरली। राज्य में किसान चैनल का आरंभ कब हुआ था? तो किसान चैनल का आरंभ हुआ 21 जनवरी 2004 को, ठीक है।
कुमाऊं शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कौन सी मध्यकालीन पुस्तक में मिलता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है देखिए। तो कुमाऊं हमने बात की अभी आईने अकबरी, आईने अकबरी में ये बोला गया ना, आईने अकबरी में तो बोला कि जो कुमाऊं प्रांत है हमारा या कुमाऊं का जो एरिया है दोस्तों, उसी कुमाऊं एरिया में कितने हमारे परगने थे, 21 परगने। किसने बोला? आईने अकबरी ने बोला है, ठीक है। तो आईने अकबरी में ही मध्यकालीन, सबसे मध्यकालीन पहली पुस्तक हुई जिसमें कुमाऊं शब्द उपयोग में लाया गया, ठीक है। राज्य का भवन जो बर्मिंघम पैलेस की तर्ज पर बना है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए राजभवन जो है नैनीताल का दोस्तों, ये बर्मिंघम पैलेस कहाँ स्थित है? ब्रिटेन में, ठीक है, ब्रिटेन में। तो बर्मिंघम पैलेस दोस्तों वहाँ का भी एक भव्य राजशाही महल है ब्रिटेन का, तो उसी की तर्ज पे या उसी की वास्तुकला पर आधारित हमारा राजभवन है नैनीताल का, जो कि गॉथिक शैली में बना हुआ है। अच्छा क्वेश्चन है, किस शैली में बना हुआ है, कभी क्वेश्चन निकल के आ सकता है एग्जाम में, तो आपको याद रखना है गॉथिक शैली में बना हुआ है राजभवन, ठीक है। और दूसरा पॉइंट देखिए, राजभवन कब से शुरुआत हुई थी इसको बनाने की, तो 1897 में इसकी शुरुआत की गई थी बनाने की और 1900 में बनकर ये पूरा हुआ दोस्तों, 3 साल लगे इसको बनने में, ठीक है। राजभवन दोस्तों हमारा बर्मिंघम पैलेस की तरह ई आकार का दिखता है ये, ठीक है। अगर ऊपर से हम देखते हैं, जो हमारा अगर ऊपर का व्यू लेते हैं ना हम, हवाई व्यू लेंगे तो वहाँ से ई आकार का दिखता है ये, ठीक है। तो कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं इसके बारे में। और इसके साथ साथ और महत्वपूर्ण पॉइंट इससे जुड़ा हुआ ये है दोस्तों, 1926 में 1926 में मैलकम हैली जो कि संयुक्त प्रांत का तत्कालीन गवर्नर था, उसने यहाँ पर गोल्फ कोर्स का निर्माण करवाया था 1926 में, ठीक है। और राजभवन नैनीताल आज भी देखिए विश्राम गृह है, राज्यपाल वगैरह जब आते हैं यहाँ पे ग्रीष्मकाल में तो यहाँ पे आराम वगैरह करते हैं। आजकल ये पब्लिकली ओपन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं टिकट वगैरह पे करके, ठीक है। तो गौथिक शैली में बना हुआ है, महत्वपूर्ण है, सभी महत्वपूर्ण पॉइंट आपको इसके बारे में याद होने चाहिए। पहली जो राज्यपाल थी जो इस राजभवन में रही थी कौन थी? अच्छा क्वेश्चन है। पहली राज्यपाल जो इस राजभवन में रही थी स्वतंत्र भारत की, तो हमारा आंसर हो जाएगा सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू, ठीक है, सरोजनी नायडू ने सबसे पहले निवास किया था यहाँ, ध्यान रखेंगे। गढ़वाल का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? तो गढ़वाल का स्विट्जरलैंड चोपता बुग्याल को कहा जाता है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, चोपता बुग्याल गढ़वाल का स्विट्जरलैंड। एंड कुमाऊं का स्विट्जरलैंड बोल सकते हैं हम किसको बोलते हैं? कुमाऊं का स्विट्जरलैंड कौसानी को, ठीक है। वैसे तो उत्तराखंड का स्विट्जरलैंड है या भारत का स्विट्जरलैंड बोला गांधी जी ने, ठीक है। तो कौसानी हमारा क्या है? कुमाऊं का स्विट्जरलैंड, ध्यान रखेंगे। गांधी ने भारत का स्विट्जरलैंड किसको बोला तो तब फिर भी कौसानी आंसर होगा हमारा। और वैसे क्वेश्चन निकल के आता है कि कुमाऊं का स्विट्जरलैंड तो कौसानी, गढ़वाल का स्विट्जरलैंड आता है तो चोपता बुग्याल। भक्त दर्शन ने किस पंवार शासक को प्रीतम शाह कहा था? अच्छा क्वेश्चन है देखिए, प्रीतम शाह। तो भक्त दर्शन जी ने क्यों प्रीतम शाह बोला भैया? फतेहपति शाह को महत्वपूर्ण है। तो फतेहपति शाह ने दोस्तों अपने दरबार में विद्वानों को काफ़ी अच्छी यहाँ पे वैल्यू दी थी, विद्वानों को आश्रय दिया हुआ था, ठीक है। बहुत सी साहित्यिक रचनाएं हम देखते हैं फतेहपति शाह के टाइम पर हुई थी, ठीक है। अब फतेहपति शाह जो था दोस्तों विद्वानों को आश्रय तो देता था, कवि और जो लेखक थे उनको आश्रय देता था और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड रहता था इस फील्ड में। साथ ही इसको संगीत का भी बड़ा शौक था, यानी कि संगीत, यानी कि जो उस समय के गायक वगैरह होते थे ना, उनको भी बहुत ज़्यादा इसने तवज्जो दी थी। तो संगीत में विशेष प्रेम था हमारा फतेहपति शाह का। तो संगीत में विशेष प्रेम होने की वजह से भक्त दर्शन इसको बोलते हैं प्रीतम शाह, ठीक है। यही इसमें महत्वपूर्ण पॉइंट है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला देखिए यहाँ पे स्टैटिक पॉइंट है दोस्तों, उत्तराखंड राज्य के विविध दिवस देखेंगे हम इसमें, ठीक है। उत्तराखंड में अलग अलग दिवस मनाए जाते हैं ना, कौन कौन से दिवस हैं और क्यों मनाए जाते हैं, थोड़ा संक्षिप्त में यहाँ पे बताए थे। सबसे पहले राज्य जल दिवस दोस्तों 25 मई को मनाया जाता है, ठीक है। राज्य जल दिवस उत्तराखंड में 25 मई को। और अगर मैं वहीं बात करूँ दोस्तों विश्व जल दिवस, तो विश्व जल दिवस हमारा आपको पता है बाईस मार्च को मनाया जाता है संपूर्ण विश्व में, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट है देखिए दोस्तों हरियाली दिवस, तो उत्तराखंड में हरियाली दिवस पाँच जुलाई को मनाया जाता है, ठीक है। उत्तराखंड में देखिए वृक्षारोपण दिवस भी मनाया जाता है पच्चीस जुलाई को। पच्चीस जुलाई को क्यों मनाते हैं हम वृक्षारोपण दिवस? क्योंकि इस दिन हमारे राज्य के एक अमर शहीद की स्मृति दिवस के रूप में, ठीक है। अमर शहीद कौन है हमारा? श्रीदेव सुमन। तो श्रीदेव सुमन की स्मृति में हमारा पच्चीस जुलाई को हम वृक्षारोपण दिवस मनाते हैं। इसके बाद देखिए उत्तराखंड गौरव दिवस, तो उत्तराखंड गौरव दिवस कब मनाते हैं हम? दस सितंबर को, ठीक है। तो उत्तराखंड गौरव दिवस दस सितंबर को क्यों मनाते हैं? क्योंकि इस दिन हमारे उत्तराखंड के गौरव, जो कि संयुक्त प्रांत के पहले मुख्यमंत्री थे, गोविंद बल्लभ पंत का क्या होता है, जन्म दिवस होता है, ठीक है। गोविंद बल्लभ पंत का जन्म दिवस है दस सितंबर को, इसीलिए दोस्तों हम ये उत्तराखंड गौरव दिवस मनाते हैं, ठीक है। अब गोविंद बल्लभ पंत दस सितंबर अठारह सौ सत्तासी को इनका जन्म हुआ था, दस सितंबर अठारह सौ सत्तासी को जन्म हुआ था गोविंद बल्लभ पंत का, खूंट गांव अल्मोड़ा में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिए कुमाऊनी भाषा दिवस एक सितंबर को, गढ़वाली भाषा दिवस दो सितंबर को। तो दोनों रीजनल जो हमारी बोलियां हैं एक हिसाब से, भाषा तो नहीं बोलेंगे, बोलियां हमारी कुमाऊनी और गढ़वाली, ठीक है। तो इन दोनों बोली या भाषाओं को यहाँ पर बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर हमारा एक सितंबर को कुमाऊनी भाषा दिवस जबकि दो सितंबर को गढ़वाली भाषा दिवस मनाया जाता है। इसके बाद देखिए राज्य प्रेरणा दिवस, तो उत्तराखंड राज्य प्रेरणा दिवस क्यों मनाते हैं हम, क्या रीज़न है इसके पीछे, ठीक है। तो उत्तराखंड राज्य प्रेरणा दिवस दोस्तों हमारे लोक गायक जो हैं, लोक गायक के लोक गायक के जन्म दिवस पे मनाया जाता है, जो कि हमारे लोक गायक सबसे ज़्यादा फेमस कौन है, नरेंद्र सिंह नेगी, ठीक है, जिन्होंने हमारे राजकीय जो गीत है, राजकीय गीत ना हमारा राज्य का उत्तराखंड जो हमारा राजकीय गीत है उसमें भी आवाज़ दी है, हेमंत बिष्ट ने लिखा है जिसको, तो इसलिए नरेंद्र सिंह नेगी के जन्म को हम राज्य प्रेरणा दिवस के रूप में मनाते हैं दोस्तों बारह अगस्त को, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। अगला है देखिए हिमालय दिवस, सबसे इंपॉर्टेंट दिवस दोस्तों हिमालय दिवस, ठीक है। हिमालय दिवस से हमेशा क्वेश्चन बनता है दोस्तों। तो हिमालय दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष नौ सितंबर को उत्तराखंड में, हिमालय को बचाने के लिए, संरक्षित करने के लिए और हिमालय से संबंधित जागरूकता फैलाने के लिए, और नौ सितंबर को मनाया जाता है। और दो हज़ार चौदह से इसकी आधिकारिक शुरुआत हुई थी। अगर क्वेश्चन ये बनता है कि हिमालय दिवस मनाने की शुरुआत किस वर्ष से हुई थी, तो हिमालय दिवस दो हज़ार चौदह से शुरू किया था हमने, तत्कालीन जो मुख्यमंत्री था हरीश रावत के द्वारा शुरू हुआ था। अगला देखिए राज्य साहित्य दिवस, ठीक है। तो राज्य साहित्य दिवस कब मनाया जाता है भैया? तो राज्य साहित्य दिवस मनाते हैं हम उन्नीस सितंबर को। अब क्यों मनाते हैं राज्य साहित्य दिवस हम या उत्तराखंड साहित्य दिवस? तो उत्तराखंड साहित्य दिवस उन्नीस सितंबर को एक व्यक्ति की पुण्यतिथि है, हरिभट्ट दत्त, ठीक है, हरिदत्त भट्ट, हरिदत्त भट्ट शैलेश हम पढ़ते हैं ना, हरिदत्त भट्ट, ठीक है, हरिदत्त भट्ट शैलेश की हमारी पुण्यतिथि होती है, तो इनकी पुण्यतिथि को दोस्तों हम राज्य साहित्य दिवस के रूप में मनाते हैं। इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद रखिएगा इनको भी, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
और हरिदत्त भट्ट शैलेश की मैं बात करूँ दोस्तों, भटवाड़ी में जन्म हुआ था इनका 1926 में, ध्यान रखेंगे। और गढ़वाली भाषा और उसका साहित्य इनकी एक फेमस रचना है, गढ़वाली भाषा और उसका साहित्य। साथ ही मेरी सतरंगी कहानियाँ, सौ कहानियाँ, शिखर और शिखर, नौबत, घूमते चेहरे आदि इनकी बहुत महत्वपूर्ण कुछ रचनाएं हैं, याद रखना है आपने, ठीक है। हरिदत्त भट्ट शैलेश इनकी पुण्यतिथि उत्तराखंड साहित्य दिवस के रूप में मनाई जाती है। अगला देखिए जागर संरक्षण दिवस, ठीक है। तो जागर आपको पता है पौराणिक गाथाएं हैं उत्तराखंड में, बहुत महत्व है जागर का। और जागर संरक्षण दिवस मनाया जाता है दोस्तों सत्रह सितंबर को, ठीक है। और क्यों मनाते हैं सत्रह सितंबर को? क्योंकि इस दिन जागर का एक सम्राट है ना उत्तराखंड राज्य में, जिसका नाम है प्रीतम भरतवाण। तो प्रीतम भरतवाण का जन्मदिन है, ठीक है। प्रीतम भरतवाण का जन्म दिवस है सत्रह सितंबर को, इसीलिए इसको जागर संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रीतम भरतवाण देहरादून उन्नीस सौ इकहत्तर में पैदा हुए। डांडी क्लब, इनका एक डांडी कांटी क्लब भी है दोस्तों, याद रखना आपने। अगला देखिए लास्ट, लोक संस्कृति दिवस, ठीक है। तो लोक संस्कृति दिवस मनाते हैं दोस्तों हम 24 दिसंबर को। क्यों मनाते हैं भैया 24 दिसंबर को? क्योंकि 24 दिसंबर को हमारे उत्तराखंड के गांधी, कौन है भाई उत्तराखंड के गांधी? तो उत्तराखंड के गांधी हैं इंद्रमणि बडोनी जी। तो इंद्रमणि बडोनी जी का यहाँ पे जन्म दिवस होता है 24 दिसंबर को, इसलिए इस दिन को उत्तराखंड लोक संस्कृति दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है, महत्वपूर्ण है। इंद्रमणि बडोनी जी देखिए यूकेडी के एक महत्वपूर्ण सदस्य रहे और पृथक राज्य आंदोलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका रही थी हमारी बडोनी जी की। ओके, तो दोस्तों ये था आज UttarakhandGk one liners part 127। काफ़ी अच्छे यहाँ पे पॉइंट और की पॉइंट आपको दिए गए हैं एग्जाम के लिए, तो अच्छे से इनको याद कर ले दोस्तों। कोई डाउट क्वेरी होती है तो पूछ सकते हैं आप कमेंट बॉक्स में। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, टिल then अपना ध्यान रखें दोस्तों। जय हिंद, जय उत्तराखंड।